दोस्तों सभी को नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं डीआर एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, आप लोगों के बहुत सारे मैसेज आए मेरे पास, कमेंट्स भी रेगुलर आ रहे हैं कि सर कंडक्टर की तैयारी कैसे करें, ctu driver की तैयारी कैसे करें, क्या-क्या हमें पढ़ना है और क्या-क्या हमें छोड़ना है, ठीक है। इसके अलावा काफ़ी कैंडिडेट्स ये रिक्वेस्ट कर रहे थे, मैसेज आप लोगों के रेगुलर आ रहे हैं, कमेंट आज देख लेना वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए आप लोगों के कि सर टोटल फॉर्म कितने भरे गए हैं, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ फॉर्म है वो कितने भरे गए हैं कंडक्टर और driver के अलग अलग, तो उन सभी टॉपिक्स पे भी डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अगर आपने driver का फॉर्म भरा है तो आपको किस तरीके से तैयारी करनी है, या फिर आपने कंडक्टर का फॉर्म भरा है तो उसमें आपको किस तरीके से तैयारी करनी है, कहाँ कहाँ से कौन कौन सी बुक्स प्रेफर करके आप अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि आप लोगों के काफ़ी डाउट्स आ रहे हैं, बहुत सारे मैसेज आते हैं मेरे पास, लेकिन मैं एक साथ रिप्लाई नहीं कर सकता इतने बच्चों का, आपको भी पता ही है, ये इम्पॉसिबल हो जाता है, ठीक है। तो मैंने सोचा कि मैं आप सभी के साथ थोड़ा सा आज लाइव वार्तालाप कर लूँ, जिसमें आप लोगों के जितने भी डाउट्स हैं driver भर्ती को लेकर के या फिर कंडक्टर भर्ती को लेकर के, तो वो सारे के सारे डाउट आपके क्लियर कर सकूँ, ठीक है। सभी को गुड इवनिंग भाई, सभी को राम राम, सभी को नमस्ते। आप मुझे ये बताओ कि वॉइस और वीडियो क्वालिटी सही है, सब कुछ अच्छे से दिख रहा है? आज आप लोगों के साथ ही डिस्कस करूंगा मैं जितने भी पॉइंट्स हैं वो, कि आप कैसे तैयारी करें और कैसे अपने आप में इम्प्रूव कर सकते हैं, क्या-क्या आपको पढ़ना है, क्या-क्या छोड़ना है। क्योंकि सबसे ज़्यादा होता है कि बच्चा बहुत ज़्यादा मटेरियल पढ़ लेता है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा क्या-क्या छोड़ना है, ठीक है। क्योंकि आप पत, आपको पता है ना, आप driver और कंडक्टर की भर्ती के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको उस लेवल की तैयारी नहीं करनी कि भाई सब कुछ ही पढ़ के छोड़ देना है, नहीं, आपको वो चीज़ें पढ़नी है जो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है, सभी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे हम, ठीक है। चलिए, कमल, राजवीर, साहिल, अमित, सागर, रवि कुमार, अमित बराड़, विवेक, रमन, अभिनव, तेजवीर, विक्की सैनी, जय हिंद भाई, सभी को जय हिंद। देखो, सबसे पहली बात तो ये कि अगर आपने driver का फॉर्म भरा है, ठीक है, पहले सुनिए बातों को, फिर उसके बाद आपके कोई डाउट रह जाते हैं तो फिर उसके बाद आप कमेंट करके मेरे से कोई भी क्वेश्चन आपका पूछ सकते हैं। पहले मैं जो आपको बताने आया हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, वो मैं बता देता हूँ आप सभी को, ठीक है। देखिए, अगर आपने सिर्फ driver का फॉर्म भरा है तो आपको पता भी driver के लिए सिलेबस क्या है, ये आपका सिलेबस है driver के लिए, ठीक है।
ctu driver bharti के लिए जो आपका सिलेबस है वो क्या है, knowledge of motor vehicle act and Traffic Rules, ठीक है। अब देखो ये जो 50 नंबर का आपका पोर्शन है ना, ये कहाँ से आप तैयारी कर सकते हो। इसमें एक पॉइंट जो आपका है यानी मोटर व्हीकल एक्ट, वो मैंने 5 वीडियो में आपका फिनिश करवा दिया है। प्लेलिस्ट में आप जाओ, CTU 2023 के नाम से आपको फोल्डर दिख जाएगा प्लेलिस्ट में इसी चैनल पे। मोटर व्हीकल एक्ट के लिए आप सिर्फ 5 वीडियो देखो, उसमें आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। टोटली मोटर व्हीकल एक्ट से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा अगर आपने वो 5 वीडियो देख ली। उसके बाद आता है Traffic Rules. अब ये देखो Traffic Rules हैं, आपको पता है कहाँ से बने हैं, मोटर व्हीकल एक्ट में ही बताए हुए हैं। भाई जो अधिनियम बनाए हैं उन अधिनियम्स को हम कैसे लागू करें वो रूल्स के अंदर आ जाता है, पता है ना आपको। तो नियम जो हैं वो किस तरीके से लागू होते हैं और किस तरीके से फॉलो किए जाते हैं तो वो Traffic Rules के अंदर हैं। तो वो मैं प्रैक्टिस में वैसे तो करवाऊंगा ही आपको क्वेश्चंस, लेकिन अगर आपको ऑल ओवर मतलब लगभग 1500 से 1600 क्वेश्चन तैयार करने हैं कि आपका एक भी क्वेश्चन बाहर ना जाए, तो देखो मेरे पास तो मटेरियल है आपके लिए। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ मेरे पास ही आकर के एप्लीकेशन पे आप कोर्स परचेज करो उसमें ही पढ़ो। आप जहाँ से पढ़ना चाहें एक आप क्वेश्चन बैंक है वो अच्छे से तैयार कर लो Traffic Rules से रिलेटेड, ठीक है। मेरे पास लगभग 1500 से 1600 क्वेश्चन है मोबाइल एप्लीकेशन पे as a online mock test, जिसमें आप प्रैक्टिस अच्छे से कर सकते हो। लेकिन अगर आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे जा करके भी करना चाहें तो कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। क्योंकि हर एक स्टूडेंट है उसका अलग अलग नज़रिया होता है, तैयारी करने का अलग अलग सिस्टम होता है, सबको पता है। तो आप कहीं से भी तैयार करो, लेकिन मोटर व्हीकल एक्ट है वो आपका लेटेस्ट जो अपडेट मतलब लेटेस्ट जो डाटा है 2019 के बाद का जो डेटा है, बिल्कुल लेटेस्ट डेटा। आप जैसे बुक्स पढ़ेंगे ना कोई उठा करके, तो उसमें 1988 के हिसाब से सारी जैसे धाराओं के हिसाब से बताया हुआ है सारी चीज़ें, लेकिन मैंने लेटेस्ट डेटा के हिसाब से सारा कवर करवा दिया। 5 वीडियो आपको यूट्यूब पे ही मिल जाएंगी, ठीक है। हमने कल फिनिश की हैं 5 वीडियोज़, तो 5 पार्ट हैं, हर एक पार्ट में आपको बहुत सारी जानकारी है वो दी गई है, ठीक है। तो मोटर व्हीकल एक्ट को मैंने आपको बता दिया कि वहाँ से तैयार करो। प्रैक्टिस के लिए आप कहीं से भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस उठाओ और उनमें प्रैक्टिस करो, रिवीजन करो, तो आपको 50 नंबर कहीं नहीं जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा देखो knowledge of bus vehicle repair maintenance, ये कहाँ से पढ़े पढ़ोगे और आपको कितना पढ़ना है, ठीक है। क्योंकि बच्चों का सबसे बड़ा डाउट ये रहता है कि हम मटेरियल पढ़ें कहाँ से और कितना पढ़ें। देखिए 40 नंबर का जो आपका बस व्हीकल रिपेयर मेंटेनेंस का जो पोर्शन आएगा, ऐसा नहीं है कि आपको वहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियर बनाया जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। मैकेनिकल इंजीनियर आपको नहीं बनाया जाएगा, ये ध्यान रखना।
आपको वहाँ पे एज ए driver भर्ती किया जा रहा है तो उतनी ही नॉलेज आपकी चेक की जाएगी कि ये भाई जैसे एक एक्सीडेंटल पर्सन का First Aid First Aid दे करके ध्यान रखते हो, ऐसे ही मान लो अगर कोई व्हीकल में छोटी मोटी खराबी आ जाती है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हो। ये सारी चीज़ें ही इंक्लूड रहेंगी जो चालीस नंबर में आएंगी। काफ़ी बच्चे हैं वो डाउट में हैं कि सर पता नहीं क्या क्या हमसे पूछा जाएगा व्हीकल मेंटेनेंस में और रिपेयर में। जब दिल्ली पुलिस driver की भर्ती हो रही थी उस टाइम पे मैंने बोला था, वीडियो आज भी यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप देख लेना उठा करके। उस टाइम पे मैंने यही बोला था कि मटेरियल इतना मतलब वाइड नहीं आता है कि आप बिल्कुल ही उसको पकड़ नहीं पाओगे, समझ नहीं पाओगे। टेक्निकल क्वेश्चंस आएंगे, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि व्हीकल मेंटेनेंस का पार्ट है तो उसमें टेक्निकल चीज़ें आएंगी। सबसे पहले तो आप जहाँ से भी पढ़ रहे हो, ठीक है, व्हीकल मेंटेनेंस के बारे में जहाँ से भी पढ़ रहे हो, कोई भी बुक आपने प्रेफर करी हुई है, सबसे पहले आप सिस्टम पढ़ लो सारे कि कोई भी व्हीकल है वो किन सिस्टम से मिल करके बना है। कोई भी व्हीकल है, सिस्टम जैसे कि मैंने आपको बताया था, ट्रांसमिशन सिस्टम होता है, एसी सिस्टम होता है, इग्निशन सिस्टम होता है, ठीक है, और इसके अलावा गियर सिस्टम होता है। मतलब जितने भी सिस्टम जिनसे मिल करके एक व्हीकल प्रिपेयर होता है, जैसे मैंने एग्जाम्पल भी मैं हमेशा देता हूँ कि जैसे हमारा शरीर है वो बहुत सारे तंत्र से मिलकर बना है, बना है ना, तंत्रिका तंत्र, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, एक्सक्रेटरी सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, ऐसे बहुत सारे सिस्टम हमारे शरीर के अंदर काम कर रहे होते हैं। ऐसे व्हीकल के अंदर भी बहुत सारे सिस्टम अलग अलग टाइप के काम कर रहे होते हैं जिससे एक व्हीकल प्रिपेयर होता है, होता है ना। तो वो सारे के सारे सिस्टम आपको पढ़ने हैं सबसे पहले। जब आपने वो सिस्टम पढ़ लिए कि कौन सा सिस्टम, कौन सा तंत्र व्हीकल के अंदर ढंग से काम कर रहा है और किस तरीके से वो काम कर रहा है, उसके बाद ये जो चालीस नंबर का काम है आपका पाँच या दस नंबर का ही बच जाएगा, बाकी आपका सारा कवर हो जाएगा। फिर आपको रिवीजन करना है, कोई भी आप बुक प्रेफर कर सकते हो। हालांकि मैं मेरी बताऊं तो आपको मैंने दिए हुए हैं बहुत सारे क्वेश्चंस जो मोबाइल ऐप पे अवेलेबल हैं, आप कोर्स में पढ़ सकते हो, ठीक है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा सिर्फ मेरा कोर्स ही लेकर के पढ़ो, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप जहाँ पे अच्छा लगे वहाँ पे पढ़ो, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से आपको पढ़ना है, क्या क्या छोड़ना है। ऐसा नहीं है कि आप एक नट और बुलेट सब कुछ पढ़ डालो, ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा नट बुलेट वाला, मतलब कि भाई इंजन के कौन कौन से पार्ट को क्या बोला जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं। सिर्फ ये आपको पता होना चाहिए ट्रांसमिशन सिस्टम के अंदर कौन सा जो पार्ट है वो किस तरीके से काम करता है और क्या काम करता है, इतना ही ध्यान होना चाहिए। टेक्निकल वर्ड्स नहीं आएंगे ज़्यादा, ये ध्यान रखना, ठीक है। वो आएगा आपका चालीस नंबर का। और देखो अगर मैं डेमो के रूप में बताऊं ना कि भाई आप कहाँ से मतलब आ, किस टाइप के क्वेश्चंस आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगे, आपको क्या करना है, मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, DR Education Official, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीस पेपर मैंने डाले हुए हैं पुरानी भर्तियों के, driver भर्तियों के, ठीक है ना। तो उसमें दिल्ली पुलिस driver की जो एग्जामिनेशन थी, अभी आपको पता है 2022 में हुआ था 21 अक्टूबर को। तीन शिफ्ट के अंदर driver का पेपर हुआ है, हर एक शिफ्ट में 50 क्वेश्चन है, ठीक है, और 50-50 क्वेश्चन करके 150 क्वेश्चन हो जाते हैं। आप खुद देखना, उसमें Traffic Rules भी शामिल हैं, व्हीकल मेंटेनेंस भी शामिल है। और एसएससी का लेवल हर एक एग्जाम से बेहतरीन होता है। और अब की बार पहली बार एसएससी ने कोई driver का एग्जाम कंडक्ट करवाया था और उसमें भी काफ़ी अच्छा खासा जो अपना पैटर्न है वो बना करके डाला था, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से वो टफ पेपर नहीं था, ठीक है ना। हो सकता है कि जो सबसे पहली बार तैयारी करता है उसके लिए थोड़ा टफ हो, लेकिन भाई देखो शुरू में आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो आपको टफ ही लगेगा, लेकिन आप चीज़ों को रिवाइज करते रहोगे, थोड़ा अभ्यास करते रहोगे चीज़ों का, तो आपके लिए हर एक एग्जाम आसान बनता जाएगा। अब ऐसा तो नहीं है, मैं हमेशा बोलता हूँ आपको कि भाई मैं आपको कुछ ऐसा घोट के पिला दूँ जिससे आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। रिवीजन समझना आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद basic knowledge of first aid. First aid के लिए देखो मैंने तो मटेरियल दे रखा है, छः पार्ट मैंने डाल रखे हैं मोबाइल एप्लीकेशन पे। अगर आपको पढ़ना है तो आप वहाँ से थ्योरेटिकल पढ़ सकते हो, तैयारी कर सकते हो। हालांकि मैंने दस प्रैक्टिस टेस्ट हैं वो करवाए भी हैं जिनमें मैंने First Aid के बहुत सारे क्वेश्चन डाले भी हुए हैं, ठीक है। लेकिन अभी आगे आने वाले दिनों में, जैसे अभी एग्जाम आएगा उससे पहले First Aid के बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आपको यूट्यूब पे सोल्व करवाऊंगा, ठीक है, टेंशन मत लो। First Aid के जो एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस हैं, ठीक है, driver भर्ती हो या कंडक्टर हो, दोनों के लिए First Aid इंपॉर्टेंट है। तो मतलब आपका जो First Aid का दस नंबर का काम है वो इतना लेवल का मैं करवा दूंगा आपको यूट्यूब पे कि आपको एग्जाम में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ से आपका हंड्रेड मार्क्स का बिल्कुल कंप्लीट पेपर है वो तैयार हो जाता है driver के लिए। मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी, हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स हैं, ठीक है। ये तो था driver के लिए। अब बात करते हैं आपके कंडक्टर की भर्ती के लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो कंडक्टर की भर्ती को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान हैं, और वो भी Part-0 को लेकर के। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं रहेगी कि हम फर्स्ट पार्ट कैसे पढ़ें। आपको मैं तरीका बता दूंगा, तैयारी करने का काम आपका है भाई, ठीक है, कि भाई कैसे तैयारी करनी है वो मैं बता दूंगा, लेकिन तैयारी आपको ही करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ से बोल दूं कुछ शब्द और वो आपके दिमाग में सारे के सारे एज it is छप जाएं, उन पे आपको ही काम करना पड़ेगा जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये है सीटीयू कंडक्टर का जो सिलेबस है, ठीक है, अभी 2023 वाली भर्ती है, तो सीटीयू कंडक्टर का सिलेबस दिया गया है आपका। अब ये दो पार्ट के अंदर डिवाइड है दोस्तों, ठीक है, दो पार्ट के अंदर। और ये पार्ट कौन कौन से हैं वो आपको स्क्रीन पर दिख भी रहे होंगे। Part-0 ये है जिसमें न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथ्स पंद्रह नंबर का आएगा। उसके बाद इंग्लिश है जो दस नंबर की आएगी। उसके बाद जनरल नॉलेज है और General Behaviour है। अब इसमें बच्चे कंफ्यूज हैं कि सर General Behaviour यहाँ पे भी दे रखा है और General Behaviour यहाँ पे भी दे रखा है पंद्रह नंबर का, ठीक है।
तो वो डाउट आपका यहाँ से क्लियर कर दूंगा मैं अभी। उसके बाद एलिमेंट्री कंप्यूटर नॉलेज है, इसके दस क्वेश्चन आएंगे पार्ट वन। देखो, अगर सिर्फ पार्ट टू की आपको तैयारी करनी है तो सिर्फ पार्ट टू के लिए मोबाइल ऐप के ऊपर आपका पूरा का पूरा कंप्लीट कोर्स मैंने दे रखा है कि मैं वो जितना भी आपके एग्जाम तक जितना मटेरियल हो पाएगा मेरे से वो सारा का सारा मैं उसमें इंक्लूड करूंगा। काफ़ी बच्चे डाउट में रहते हैं कि सर जो भी मटेरियल दे रखा है वो इनफ नहीं है क्या, उसमें और डालोगे क्या? हाँ बिल्कुल, उसमें बहुत सारी चीज़ें और भी अपडेट होंगी एग्जाम तक, ठीक है। बहुत सारे क्विजेज हैं जो बची हुई हैं वो मैं डालूंगा, पर डे मैं कुछ ना कुछ उसमें अपडेट करता भी रहता हूँ, आपको पता भी है जिन्होंने परचेज कर रखा है। तो एग्जाम जब होगा उससे पहले बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको उसमें मिलेंगी। पार्ट टू की बता रहा हूँ सिर्फ, लेकिन अब बच्चे डाउट में हैं कि पार्ट वन की तैयारी कैसे करें, ठीक है। जिन्होंने पार्ट टू के लिए परचेज भी कर लिया मोबाइल एप्लीकेशन पे, पढ़ भी रहे हैं, वो तैयारी भी कर रहे हैं, लेकिन पार्ट वन के लिए कन्फ्यूज हैं, तो उनको मैं बताना चाहूँगा अभी एक एक पोर्शन को लेकर के। देखो, कंडक्टर के लिए जो पार्ट वन है उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि वैसे तो मैंने टेलीग्राम चैनल पे भी दो हज़ार बीस वाला पेपर डाला था दोस्तों, ठीक है, आपने देख भी लिया होगा, व्हाट्सएप ग्रुप पे भी शेयर किया था, लेकिन व्हाट्सएप ग्रुप पे बाद में जुड़ते हैं तो उनको नहीं दिखते हैं जो पहले के हिस्ट्री में जो मैसेज रहे हैं। लेकिन टेलीग्राम चैनल पे पुराना पेपर आप देखना, मैंने डाला हुआ है। अगर टेलीग्राम पे आप सर्च नहीं कर पाते हो, नहीं मिल पाता है आपको, मोबाइल एप्लीकेशन पे जाना है, लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका, मोबाइल एप्लीकेशन में जाते ही आप कोई भी कोर्स ओपन कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट डाला हुआ है दो हज़ार बीस वाला पेपर कंडक्टर का, आप उसको ओपन करना। ctu driver में और कंडक्टर दोनों में कोर्स के अंदर मैंने कंटेंट में डाला हुआ है, आपको दिख भी जाएगा जब आप उसको ओपन करेंगे कंटेंट में जा करके। तो दो हज़ार बीस वाला जो पेपर है वो आपको देखना है, उसमें पार्ट वन में यही मैथ्स, जीके, इंग्लिश, ठीक है, और इसके अलावा जो कंप्यूटर है वो आया हुआ है। सबसे पहले ये देखना है कि मैथ्स में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो अर्थमेटिक्स यानी जो अंक गणित है वही आएगा आपके एग्जाम में, कुछ ज़्यादा नहीं आएगा एडवांस लेवल का, सिर्फ अर्थमेटिक के बेसिक क्वेश्चंस ही आपके एग्जाम में आएंगे। जैसे प्रॉफिट एंड लॉस है, ठीक है, यानी लाभ हानि जिसे बोल देते हैं, परसेंटेज है, और ये तो बेस है आपका चैप्टर ही। परसेंटेज यानी प्रतिशत तो हर एक एग्जाम के लिए, मतलब हर एक एग्जाम का बाप है परसेंटेज। आज के दिन परसेंटेज हर एक टॉपिक में इंक्लूड होता है। अर्थमेटिक की बात करें तो परसेंटेज से आप हर एक टॉपिक को आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है। रेशियो एंड प्रोपोर्शन है, ये एक टॉपिक है, अनुपात और समानुपात, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मैथ का, ठीक है। तीन टॉपिक हो गए, एक सिंपल इंटरेस्ट यानी एसआई और कंपाउंड इंटरेस्ट, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। मैक्सिमम क्वेश्चंस इन्हीं से ही आ जाएंगे। और एक एज को लेकर के, एज वाले क्वेश्चन कि तीन साल पहले या पाँच साल पहले एज इतनी थी, अभी कितनी होगी, अभी एज का इतना रेशियो है तो पहले क्या था, ऐसे करके जो एज वाले क्वेश्चन होते हैं इनमें ही आपके पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन वो इंक्लूड हो जाएंगे। एक जैसे वर्क एंड टाइम भी है, ठीक है, काम और समय वाले क्वेश्चन आते हैं ना कि भाई दो आदमी इतना काम इतने दिनों में करते हैं तो चार आदमी पांच आदमी मिलकर इतने दिनों में आ, कैसे करेंगे। ए ए एक दिन में इतना काम करता है, बी एक दिन में इतना काम करता है, वो दोनों मिल करके एक टोटल यानी आपको पर्टिकुलर टाइम या वो दे देंगे सामान या काम, वो कितने दिन में करेंगे। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको कहाँ पे देखने हैं, जो 2020 वाला पेपर हुआ था उसमें देखने हैं कि भाई किस लेवल के क्वेश्चंस आए हुए हैं। मेरे हिसाब से इजी ही लेवल के क्वेश्चंस हैं वो सारे। तो वो पंद्रह क्वेश्चन आपके आएंगे मैथ्स के। अब इसके लिए काफ़ी बच्चे पूछते हैं सर मैथ्स के लिए हम कौन सी बुक पढ़ें, तो बुक आप प्रेफर कर सकते हो। देखो सबसे साधारण जो बुक मैं बताऊं रामनवा रामनिवास मथुरिया की है, आप आप मार्केट में अवेलेबल है, आप आराम से ले सकते हो। नहीं तो अंक गणित की, ठीक है, और भी बहुत सारे पब्लिकेशन है जो बुक छाप छापते हैं तो उनकी आप ले सकते हो, ठीक है। जैसे अरिहंत की भी आती है अंक गणित की, जैसे मैंने रामनिवास मथुरिया की तो बताई है, तो आप ले सकते हैं, प्रेफर कर सकते हैं। मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर किया था, वो बुक का कवर पेज था, वो आप ले सकते हैं, ठीक है। हालांकि मैं किसी को स्पॉन्सर नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे कि मैं किसी से पैसे लेकर के बुक के नाम बोल रहा हूँ, नहीं, बिल्कुल मेरा ऐसा इंटेंशन नहीं है। लेकिन जो तैयारी करने वाला बच्चा है आप उनसे पूछना कि बेसिक अगर अंक गणित सीखना है तो बेसिक बुक्स कौन सी प्रेफर करें, तो वो आपको एक दो बुक ऐसी ही बताएंगे जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं किसी से पैसे लेकर के किसी की एडवर्टाइजमेंट या फिर स्पॉन्सर नहीं कर रहा हूँ किसी को, मैं उस तरीके से आपको बता रहा हूँ कि Part-0 की तैयारी आप किस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया कि रामनिवास मथुरिया या फिर अरिहंत की भी बुक आती है अंक गणित की, यानी अर्थमेटिक की, आप ले सकते हो। बाकी अगर राकेश यादव सर की भी आती है, राकेश यादव सर पब्लिकेशन की जो बुक है ना, तो राकेश यादव रीडर्स पब्लिकेशन के नाम से है बुक, वो तो हालांकि एसएससी के लिए है, लेकिन बेसिक चैप्टर अगर आपने पढ़ने हैं तो आप उससे भी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। उसके नोट्स भी हैं तो उससे भी आप प्रिपेयर कर सकते हो अच्छे से, अपना मैथ है वो मतलब बेसिक्स आपके क्लियर हो जाएंगे। जिन्होंने अगर अच्छे से पहले बेसिक तैयारी कर रखी है तो वो सिर्फ कोई भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाओ एसएससी रेलवे के, आप उनसे पढ़ लो, उन्हीं में से ही क्वेश्चंस आपके बन जाएंगे। कोई ऐसा नहीं है पर्टिकुलर सीटीयू का कोई डिफरेंट सिलेबस होता है। अर्थमेटिक का सिलेबस हर एक एग्जाम में सिमिलर सा ही आता है, बस क्वेश्चंस का लेवल है, किसी में थोड़ा सा मॉडरेट बना देते हैं, कठिन बना देते हैं, किसी में थोड़ा सा इजी बना देते हैं, ठीक है। इतनी बात आ गई समझ में। हाँ, एक भाई कह रहे हैं H C F L C M, हाँ H C F L C M से भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, इनसे भी क्वेश्चन बन जाता है। तो वो सारे अंक गणित के अंदर जितने भी चैप्टर्स हैं वो सारे के सारे आपके इसके अंदर आ जाएंगे पंद्रह क्वेश्चन में। उसके बाद देखो इंग्लिश के लिए मैं अगर बात करूं, ठीक है, इंग्लिश में, इंग्लिश के लिए आप कौन सी बुक है वो प्रेफर कर सकते हो, या फिर इंग्लिश कहाँ से पढ़ सकते हो। देखो एक तो अरिहंत की बेसिक इंग्लिश आती है, इंग्लिश की बुक, वो आप पढ़ सकते हो, ठीक है, जिसमें आप अपने मोटे मोटे चैप्टर को क्लियर कर सकते हो। मोटे मोटे चैप्टर मैं कौन से बता रहा हूँ आपको, ये देखना है कि भाई 2020 वाला पेपर आया था उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, ठीक है, वो देखना है आपको भाई किस में से आर्टिकल्स में से क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, कॉम्प्रिहेंशन किस टाइप के आ रहे हैं, एंटोनिम सिनोनिम किस टाइप के आ रहे हैं, फिल इन द ब्लैंक्स किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, वहाँ पे ग्रामर में से कौन कौन से चैप्टर उठे हुए हैं, ठीक है। तो ग्रामर तो आपको पढ़नी जरूरी है भाई, क्योंकि ग्रामर में से क्वेश्चन आएंगे अगर इंग्लिश की आप तैयारी कर रहे हो तो। 10 नंबर का आप, आपका जो चैप्टर है, ये जो क्वेश्चन आपके सारे कवर हो जाएंगे। आपको 2020 वाला पेपर ही देखना है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर औकात बता देता है किसी भी एग्जाम की कि वो लेवल किस लेवल का पेपर आने वाला है। तो उसके लिए दो बुक्स आप प्रेफर प्रेफर कर सकते हो। एक तो केडी कैंपस के नाम से आती है, ठीक है, नीतू मैम की केडी कैंपस, ठीक है, इंग्लिश के नाम से ही है केडी कैंपस, और नीतू सिंह मैम की जो बुक है वो आप प्रेफर कर सकते हो, ठीक है। बेसिक इंग्लिश की वो हर एक एग्जाम के लिए बेनिफिशियल है, कोई भी एग्जाम हो, वन डे एग्जामिनेशन जो भी होता है ना इंग्लिश के, मतलब जिसमें इंग्लिश आती है, तो उसके लिए बेस्ट बुक है केडी कैंपस की, ठीक है। कि इन्होंने लिखी है तो नीतू मैम ने लिखी है, आप उसको प्रेफर कर सकते हो। दूसरी मैंने आपको अरिहंत बताई, ठीक है, अरिहंत की जो बुक है वो आप प्रेफर कर सकते हो। ये दोनों बुक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद बात आती है कि जर्नल नॉलेज और General Behaviour. अब ये बिहेवियर यहाँ से मिटा दो आप, General Behaviour यानी जनरल नॉलेज वो इसी के अंदर ही आ जाएगा। पंद्रह क्वेश्चन जो है ना उसमें जीके ही आएगा। आप जैसे देखना, ठीक है, जब आप 2020 वाला पेपर देखोगे उसमें जनरल नॉलेज पूछ रखी है। आपको क्या करना है, एक तो सबसे पहली बात चंडीगढ़ की जो जीके है उसमें थोड़ा सा ध्यान लगाना है। चंडीगढ़ के क्वेश्चंस आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चंडीगढ़ की जीके यानी चंडीगढ़ का जितना भी ज्योग्राफिकल एरिया है उसके बारे में पता होना चाहिए आपको, ठीक है। चंडीगढ़ में कौन कौन सी जगह हैं जो सबसे फेमस हैं, चंडीगढ़ के अभी फ़िलहाल में गवर्नर कौन है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, क्योंकि governor in the sense lieutenant governor, क्योंकि आपको पता भी है पंजाब के जो फिलहाल में गवर्नर होते हैं वहीं चंडीगढ़ के लेफ्टिनेंट गवर्नर भी होते हैं। और इससे रिलेटेड जैसे अभी फ़िलहाल में एमपी कौन है चंडीगढ़ से, इस मतलब सांसद कौन है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको पता होना चाहिए, पॉलिटिकल और ज्योग्राफिकल लेवल के क्वेश्चन चंडीगढ़ से रिलेटेड। इसके बाद पंजाब एंड हरियाणा, इसकी जो करंट अफेयर है उसमें एक बार नज़र मार लेना जो तीन चार महीने पुरानी है, क्योंकि एक या दो क्वेश्चन करंट अफेयर से भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हिस्ट्री जो नेशनल मतलब नेशनल आपको पता भी है भाई जो हिस्ट्री है, ठीक है, एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ लो, या फिर जो आपको पता भी है जो मैंने दो चार वीडियो भी डाल भी रखी हैं, शायद मैंने ऐप पे भी डाल रखी हैं और शायद यूट्यूब पे भी डाल रखी हैं हिस्ट्री की वीडियो, ठीक है ना। तो गुलाम वंश से रिलेटेड और मुगल शासक जो है उससे रिलेटेड जो हिस्ट्री के पोर्शन है वो आप थोड़े कवर कर लेना। इसके अलावा भाई देखो आपको पॉलिटिक पॉलिटी के अंदर क्या क्या पढ़ना है, एक तो लोकसभा, राज्यसभा यानी पूरी की पूरी संसद आप पढ़ेंगे। इसके अलावा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इनसे रिलेटेड जो आर्टिकल्स हैं वो आप पढ़ के जाएंगे, क्योंकि वो जनरल नॉलेज में आते हैं। 2020 का जो पेपर है उसमें देखना किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो उस लेवल के क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं।
अब इसके लिए बुक भाई साहब ल्यूसेंट से बेस्ट कोई बुक नहीं है, अगर मैं इसके लिए बताऊं तो। आप इसमें सारे के सारे चैप्टर कवर कर सकते हो, संसद, भारतीय संसद, और इसके अलावा एक चीज़ और पढ़ लेना, ठीक है। संसद में जो मैंने बताया आपको, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, इसके अलावा प्रधानमंत्री है, और स्केड्यूल्स कितने हैं, आर्टिकल कितने हैं, ये चीज़ें तो पढ़ ली आपने पॉलिटी के अंदर। हिस्ट्री पढ़ लेना, ज्योग्राफी में जो दर्रे हैं, ठीक है, स्टैटिक जीके के अंदर जो नेशनल पार्क वगैरह हैं, ये आते हैं एग्जाम में, हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं स्टैटिक में। और इसके अलावा आप जैसे संगीत हैं, किसी राज्य का संगीत हुआ, नृत्य हुआ, ठीक है, खेल हुआ किसी राज्य का, ये पढ़ सकते हो। ये सब सारे स्टैटिक जीके के अंदर आएंगे। ल्यूसेंट के अंदर एक विविध का पार्ट है, जब आप पढ़ेंगे तो ल्यूसेंट की जो बुक है उसके पीछे विविध का एक पार्ट दिया हुआ है, वो विविध वाला पार्ट आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखो पीछे जो पेपर हुआ था उसमें जनरल साइंस भी आई थी, साइंस के क्वेश्चंस आए थे, ठीक है, तो आप साइंस भी पढ़ सकते हैं। बेसिक बेसिक जो साइंस है यानी बायोलॉजी और केमिस्ट्री, फिजिक्स कोई पढ़ने की जरूरत नहीं, फिजिक्स से ज़्यादा क्वेश्चंस आने के कम चांसेस होते हैं। अगर बेसिक साइंस आती है इसमें तो उसमें बायोलॉजी से और इसके अलावा केमिस्ट्री से क्वेश्चंस इंक्लूड रहेंगे, और वो सारे के सारे आपके इसी ल्यूसेंट में से ही कवर हो जाएंगे, ल्यूसेंट की जो बुक है। और आपको पता भी है हर एक बुक डिपो पे, ठीक है, मिल जाती है आपको बुक, आसानी से मिल जाएगी। सभी पढ़ते हैं जो तैयारी करते हैं, सभी ने ल्यूसेंट पढ़ी है। बेसिक अगर किसी को कवर करना है तो ल्यूसेंट से कोई बाहर बुक है ही नहीं, ठीक है। छोटी बुक लेकिन बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक बुक है, तो उसमें अपना जनरल नॉलेज का जितना भी पोर्शन हो आप कवर कर सकते हो। जनरल बिहेवियर के क्वेश्चन यहीं पे ही पूछे जाएंगे जो 20 क्वेश्चंस में इंक्लूड रहेंगे। ये 15 क्वेश्चन है। अब इस 15 क्वेश्चन में जनरल बिहेवियर के आएंगे या फिर जनरल नॉलेज के आएंगे, तो इन्होंने लिख दिया, बाकी जो आएगा वो जनरल नॉलेज का ही पोर्शन आएगा। उसके बाद इसी ल्यूसेंट के अंदर ही पीछे, सबसे पीछे ही आपको कंप्यूटर भी मिल जाएगा। आपको बेसिक कंप्यूटर उसी से पढ़ लेना ल्यूसेंट से, या फिर कंप्यूटर की छोटी सी बुक आती है बेसिक कंप्यूटर की, कंपटीशन लेवल की, कंप्यूटर की बहुत सारी मार्केट में अलग अलग पब्लिकेशंस की बुक आपको मिल जाएंगी। कोई भी एक जर्नल बुक लेना, उसके क्वेश्चंस को रिपीटेशन में डाल देना, रिपीट करना बस क्वेश्चंस को, मतलब एक तरीके से रटना है भाई हाँ ये चीज़ क्या है, ये चीज़ क्या है, K B G B T B में क्या फ़र्क होता है, मेमोरी किस किस टाइप की होती है, कंप्यूटर का बेसिक काम क्या होता है, कंप्यूटर के जितने भी पार्ट्स हैं वो क्या क्या काम करते हैं, इंटरनल पार्ट को क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल पार्ट को क्या बोलते हैं, ये जितनी भी बेसिक चीज़ें हैं ये कंप्यूटर के बारे में पढ़ लेना। और हालांकि आज के दिन आपको पता भी है डिजिटलाइजेशन हो गया, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कंप्यूटर से ऐसी जुड़ी हुई हैं, जैसे पीपीटी यानी पावर पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चंस हो गए, ठीक है, इसके अलावा वर्ड फाइल से, ठीक है, इसके अलावा नोट पैड से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ये क्वेश्चंस आप आपको मिलेंगे कहाँ पे, मैंने आपको बताया एक तो ल्यूसेंट के पीछे कंप्यूटर दे रखा है उसमें मिल जाएगा। इसके अलावा बेसिक कंप्यूटर की कोई भी बुक आप प्रेफर कर सकते हो, मार्केट में जाओगे निकलोगे तो आपको पता चल जाएगा, बेसिक जिसमें क्वेश्चंस हों प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। ये तो एक तरीका हो गया कंप्यूटर पढ़ने का। दूसरा, जैसे आपको पता भी है एसएससी कई एग्जामिनेशंस में कंप्यूटर पूछती है दस पंद्रह नंबर का, ठीक है। तो जितने भी पुराने एसएससी के पेपर हुए हैं, ठीक है, वो आप ढूंढना, आपको मिल जाएंगे। हालांकि बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं, नहीं तो मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा सेपरेटली। कंप्यूटर के क्वेश्चन हैं जो एसएससी ने पूछे हैं वो टेलीग्राम पे डाल दूंगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना आप, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें फिर आप कंप्यूटर का जो क्वेश्चन है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। दस क्वेश्चन आएंगे तो नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन आएंगे, थोड़ा सा प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपके दिमाग के जो नट बोल्ट हैं वो खुलते भी रहेंगे, ठीक है। वहां से प्रैक्टिस कर सकते हो। तो, तो जो पार्ट वन है उसके लिए मैंने सारा पोर्शन आपको बता दिया है कहाँ से आपको क्या पढ़ना है, ठीक है। तो पार्ट वन आप यहाँ से कर सकते हो। पार्ट टू के लिए देखो मैंने आपको एक तरीका तो बता दिया कि भाई मोबाइल एप्लीकेशन पे आपको पार्ट टू में जो भी पूछा जाएगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी, थ्योरेटिकल पोर्शन भी, सारा का सारा मैं मतलब उसमें इंक्लूड कर रखा है। आप पार्ट टू परचेज कर सकते हो मोबाइल एप्लीकेशन पे जा करके। अगर जो परचेज नहीं करना चाहता, ठीक है, खुद पढ़ना चाहते हैं या फिर ओवरऑल मार्केट से पढ़ना चाहते हो, तो मुझे कोई परेशानी नहीं है, आप पढ़ सकते हो। लेकिन पढ़ना क्या क्या है वो बता देता हूँ। देखो जैसे अभी मोटर व्हीकल एक्ट करवा रहा था ना मैं, तो बात बच्चे कह रहे थे सर कंडक्टर की भर्ती के लिए भी इंपॉर्टेंट है क्या? भाई 2020 का जो पेपर हुआ था, हालांकि वो कॉन्ट्रेक्चुअल भर्ती थी, लेकिन सिलेबस वैसा ही है, सिमिलर सा ही है। तो उसमें मोटर व्हीकल एक्ट से, मोटर वाहन अधिनियम से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया। लेकिन मोटर वाहन अधिनियम में ही Traffic Rules इंक्लूड रहते हैं, आपको पता भी है। रूल्स तो Traffic Rules कहाँ से बने हैं? मोटर व्हीकल एक्ट से, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो जो Traffic Rules हैं वो पूछे जाएंगे, ठीक है। हालांकि मैं प्रैक्टिस करवा भी रहा हूँ आपको, दस सेट मैंने डाल भी रखे हैं यूट्यूब चैनल पे, लेकिन प्रैक्टिस तो और भी करवाऊंगा मैं ट्रैफिक जो रूल्स हैं उनके क्वेश्चंस की। हालांकि 840 क्वेश्चन मैंने सिर्फ Traffic Rules और ट्रैफिक साइन से रिलेटेड क्वेश्चंस, ठीक है। इसमें लगभग ये समझो कि सात से आठ क्वेश्चन तो ट्रैफिक साइन के ही पूछे जाएंगे। मैंने प्लेलिस्ट के अंदर दिल्ली पुलिस driver के नाम से अलग से फोल्डर बनाया है, उसमें ट्रैफिक साइन मैंने एक एक अच्छे तरीके से समझाया हुआ है। आप बोलोगे तो मैं एक वीडियो और ले आऊंगा ट्रैफिक साइन को दोबारा से समझाने के लिए, ठीक है। जिसमें ट्रैफिक साइन जो है, तीन प्रकार के ट्रैफिक साइन होते हैं। मोटर व्हीकल एक्ट में मैंने बताया भी था कि स्केड्यूल नंबर एक के अंदर जो हमारे ट्रैफिक साइन है, संकेत, सिंबल, वे दिए गए हैं, ठीक है। तो जो ट्रैफिक साइन है वो तीन प्रकार के होते हैं, mandatory road sign, cautionary road sign और इंफॉर्मेटरी रोड साइन, ठीक है। हिंदी में उनको अनिवार्य या फिर आदेशात्मक सड़क चिन्ह बोल देते हैं मैंडेटरी को, कॉशनरी को हम बोल देते हैं वार्निंग साइन वाला, ठीक है, सचेतक सचेतक चिन्ह बोल देते हैं। और इसके अलावा इंफॉर्मेटरी यानी सूचनात्मक सड़क चिन्ह, ये तीन प्रकार के चिन्ह होते हैं। तो उनसे ही सात से आठ क्वेश्चन तो आपके वैसे ही ठीक हो जाएंगे, जो ये बीस नंबर का पोर्शन है। बाकी आपके रह गए रूल एंड रेगुलेशंस कि भाई अगर मान लो किसी सड़क के ऊपर कोई सड़क है उस पर फुटपाथ नहीं है तो हमें किस साइड में चलना चाहिए, ठीक है। ओवरटेक किस साइड से करना चाहिए गाड़ी, अगर कोई सामने से गाड़ी जा रही है तो ओवरटेक किस साइड से करना चाहिए, ओवरटेक करते समय हमें किन बातों का मुख्य ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। अगर driver फॉलो नहीं कर रहा है तो कम से कम कंडक्टर तो बता सकता है कि भाई फॉलो करना जरूरी है। या फिर अगर मान लो कंडक्टर है वो driver को कोई इशारा करेगा, ठीक है, कि भाई गाड़ी इधर करो उधर करो पीछे ले तो वो किस हिसाब से करें। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप Traffic Rules के बारे में जानते हैं तभी तो आप इशारे कर पाओगे। तो Traffic Rules वही मोटर व्हीकल एक्ट से ही निकले हुए हैं, तो उनके लिए अलग से कोई भी पोर्शन आपको बता भी है। हालांकि देखो मैंने मेरा सिलेबस बता दिया, मैंने मेरा सिलेबस बहुत अच्छे तरीके से दिया है मोबाइल एप्लीकेशन पे थ्योरेटिकल, आप उसमें जिसके अंदर जज्बा है तैयारी करने का वो कर सकता है। लेकिन जो ये सोच के बैठा है कि भाई नहीं सीधा मास्टरी करवा देगा तैयारी, तो भाई बिल्कुल आप मत करना परचेज, आपके लिए नहीं है वो कोर्स। मेरा कोर्स उन्हीं बच्चों के लिए रहता है जो तैयारी करने के लिए जिसके अंदर दृढ़ निश्चय है, तैयारी करने का जज्बा है, वही तैयारी कर सकता है। वो बहाने नहीं लगाएगा कि मोबाइल एप्लीकेशन से बाहर मटेरियल नहीं निकल रहा है, मोबाइल एप्लीकेशन पे कैसे पढ़ें, ये करें वो करें। वो अपने आप नोट्स प्रिपेयर कर लेगा, उन्हें पता है कि मटेरियल ऑथेंटिक है या हमें और जगह से नहीं मिलेगा, लेटेस्ट डेटा के साथ में, ठीक है। इसके अलावा First Aid आप कहाँ से पढ़ सकते हो, देखो मार्केट में First Aid की बुक्स भी मिल जाएंगी आपको अगर आप लेना चाहें तो, अलग से First Aid की। हालांकि अगर कंडक्टर की देखोगे बुक्स तो उसमें और बाकी का जो कचरा है वो ज़्यादा दिया जाता है। First Aid सेपरेट फॉर्म में दस पंद्रह क्वेश्चन डाल दिए, First Aid फिनिश। तो ऐसी बुक्स सिर्फ नाम लिखने से बुक नहीं बनती है कोई भी, ये आपको ही पता होगा। अगर समझदार हो आप तो सिर्फ ये लिखने से कि भाई सीटीयू के नाम से बुक बना दी तो उसमें ही सारा मटेरियल आएगा, इम्पॉसिबल। क्योंकि उसमें जो मटेरियल है वो अगर मोटर व्हीकल एक्ट की बात करूँ तो वो तो उन्नीस सौ अट्ठासी का दे रखा है, लेटेस्ट डेटा के साथ में है ही नहीं, क्योंकि वेबसाइट से उन्होंने सीधा कॉपी किया और पेस्ट कर दिया। उन्होंने ये थोड़ा नहीं देखा है कि बच्चों के काम आएगा या नहीं आएगा, लेटेस्ट डेटा है नहीं है, उनको तो सिर्फ पैसे कमाने से मतलब है, ठीक है। मैं वो कह रहा हूँ कि अगर ऑथेंटिसिटी के साथ में पढ़ना है, लेटेस्ट डेटा के साथ में पढ़ना है, तो आप पढ़ सकते हो मोबाइल एप्लीकेशन से। नहीं आप कोई भी बुक पढ़ो, मुझे कोई परेशानी नहीं है। First Aid के लिए मैंने बताया भाई जो प्राथमिक चिकित्सा होती है, जैसे मान लो कोई एक्सीडेंटल पर्सन है, उसको अस्पताल तक पहुंचाने से पहले जब हम उसका इलाज करते हैं एक तरीके से, उसे First Aid देते हैं, प्राथमिक चिकित्सा देते हैं उसे, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे दस नंबर के, ठीक है। इसके अलावा जनरल बिहेवियर एंड सेफ्टी, ये सेफ्टी है क्या? ये सेफ्टी Traffic Rules से ही बनी है, ठीक है। काफ़ी बच्चे कहते हैं सर ये जनरल बिहेवियर और सेफ्टी क्या है। जनरल बिहेवियर तो देखो भाई, अगर जनरल बिहेवियर की बात करूं तो इसके अंदर तो आपका पर्सनैलिटी डेवलपमेंट भी आ जाता है, ठीक है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट। अब ये तो बहुत बड़ा कोर्स है पूरा का पूरा, अगर मैं बात करूं तो कोई भी अपने आप का जो बिहेवियर है वो कैसे चेंज कर सकता है, वो पर्सनालिटी डेवलपमेंट का कोर्स होता है, उसके अंदर कर पाओगे। लेकिन इसमें वो क्वेश्चंस आएंगे जिन क्वेश्चंस को आप पॉजिटिव तरीके से, सकारात्मक तरीके से उसका किस तरीके से आंसर कर सकते हो, वो उस टाइप के क्वेश्चन जनरल बिहेवियर में पूछे जाएंगे कि भाई एक कंडक्टर है वो अपने पैसेंजर्स उनके साथ में कैसा बर्ताव करे, तो उनसे रिलेटेड बस क्वेश्चंस आ जाएंगे, स्टेटमेंट्स आ जाएंगे, आपको पॉजिटिव तरीके से आंसर करना है। एक तरीके से साइको टेस्ट होता है ये, ठीक है। तो वो क्वेश्चन यानी जनरल बिहेवियर, जैसे दस क्वेश्चन डाल दिए और बाकी सेफ्टी के, भाई सेफ्टी मेजर्स, अगर आप Traffic Rules को अच्छे से फॉलो कर रहे हो तो आपके लिए सेफ्टी है ना वो, तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं वो बीस नंबर में आपकी इंक्लूड हो जाएंगी, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा ऑल ओवर सिलेबस है कंडक्टर का, जिसकी आप अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हो। पार्ट टू के लिए तैयारी करने के लिए मैंने अपना मोबाइल एप्लीकेशन भी रेफर किया है, या फिर आप किसी और तरीके से तैयारी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। कोई भी मेरी तरफ से आपके ऊपर फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा है, आप जहां से मर्जी आपकी वहां से तैयारी कर सकते हो, ठीक है। अभी अगर आपका driver भर्ती से रिलेटेड या कंडक्टर भर्ती से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मेरे से पूछ सकते हो, मैं आपके लिए अभी हाजिर हूं आपके क्वेश्चंस को लेकर के। बताओ, driver या फिर कंडक्टर भर्ती से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मेरे से पूछ सकते हो बेफिक्र होकर के, मैं आपके जितने भी आंसर्स हैं वो देने की कोशिश करूंगा, ठीक है। हाँ, एक चीज़ और, ये विनय भाई कह रहा है कि फॉर्म कितने भरे गए। देखो टोटल नंबर ऑफ फॉर्म कितने अप्लाई हुए हैं वो मैं बता देता हूँ। देखो यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो भी बनी हुई हैं, लेकिन शायद उन बच्चों को जो वीडियो बना रहे हैं वो नए नए आए हैं मार्केट में, और बात ऐसी है कि भाई उनको खुद को भी नॉलेज नहीं है। सही बताऊँ तो देखो सही बात तो यही है, वो बच्चे वीडियो बना देते हैं, लेकिन मैं उनको भी बोलना चाहूँगा अगर उनमें से कोई वीडियो देख रहे हैं तो, हालांकि देखो वो कॉपी पेस्ट भी करते हैं, मेरा मेरा जो बुक का मटेरियल है वो भी सीधा का सीधा लगा रहे हैं, लेकिन भाई देखो कोई भी चीज़ आप खुद पढ़ो अच्छे से और फिर उसके बाद पढ़ करके फिर पढ़ाओ। अगर आपको खुद को अच्छे से नॉलेज नहीं है तो मेरे हिसाब से आपको पढ़ाना नहीं चाहिए, ठीक है। आप पहले नॉलेज गेन करो, आप चीज़ों के बारे में खुद पढ़ो पहले अच्छे से, खुद के नोट्स प्रिपेयर करो। मैं आपको स्पेशल नॉलेज मतलब रिकमेंड कर रहा हूँ, ये चीज़ सजेशन दे रहा हूँ आपको। जो बच्चा पढ़ाना भी चाहता है यूट्यूब पे, ऐसा तो है नहीं कोई भाई मोनोपोली क्रिएट होगी कि सिर्फ मैं ही पढ़ाऊंगा और कोई नहीं पढ़ा सकता। आप में से भी कोई पढ़ाना चाहता है, अपना खुद का भय दूर करना चाहता है तो वो भी पढ़ा सकता है। यूट्यूब सभी के लिए है, सिर्फ एक बंदे के लिए नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से मैं अगर आपको रिकमेंड करना चाहूँ तो आप सबसे पहले खुद के नोट्स प्रिपेयर करो, ठीक है। जैसे मैंने किए थे, मैं हर एक नोट्स अपना खुद प्रिपेयर करता हूँ। आज भी एक बच्चे ने मेरे पास मैसेज किया था, सर मैं आपकी पीडीएफ प्रिपेयर कर दूंगा, मैं आपकी पीपीटी प्रिपेयर कर दूंगा, मेरी थोड़ी जो आर्थिक स्थिति वो ठीक नहीं है। मैंने बोला भाई देखो पीडीएफ वगैरह मेरी सारी रेडी है, पीपीटीज वगैरह मैं खुद प्रिपेयर करता हूँ, मैं अपने हिसाब से मॉडिफाई करता हूँ, मेरे को दूसरों का मटेरियल तैयार किया हुआ पसंद आता ही नहीं है सच में ही, तो मैं अपनी पीपीटी खुद ही प्रिपेयर करता हूँ, ठीक है। तो मैं खुद के नोट्स से अपनी पीपीटी खुद प्रिपेयर करता हूँ कि मुझे क्या तरीके से किस तरीके से बच्चे को या उनके दिमाग में चीज़ें डालनी है। तो अगर आपको मैं बताऊं अभी कि फॉर्म कितने भरे गए हैं, उसके ऊपर वीडियोज़ आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी। काफ़ी यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने वीडियो बनाई है, किसी ने पचानवे हज़ार बता रखा है टोटल फॉर्म, किसी ने पिचासी हज़ार भी बता रखा है, किसी ने अस्सी हज़ार भी। आपको क्या लगता है मुझे पता नहीं है, लेकिन ये डेटा नहीं है, मेरे हिसाब से नहीं है ये डेटा।
क्योंकि उन्होंने बता रखा है कि भाई जब मैंने शुरू में फॉर्म भरने शुरू हुए थे तब मैंने फॉर्म भरा था तो मेरा जो यूजर आईडी था यानी रजिस्ट्रेशन नंबर था वो ये था, जब लास्ट में लास्ट डेट थी उस दिन मैंने फॉर्म भरा तो इतना था। अब ये पहले जो रजिस्ट्रेशन नंबर था और जो लास्ट का रजिस्ट्रेशन नंबर था उसको माइनस करके बता दिया कि इतने फॉर्म भरे गए हैं। तो फिर कंडक्टर और driver का फिर रेशो कैसे निकला? वो तो टोटल नंबर हो गया ना, क्योंकि दोनों का एक साथ फॉर्म भरा गया है, किसी ने driver के लिए भरा है, किसी ने कंडक्टर के लिए और किसी ने दोनों के लिए। तो ये तो प्रोबेबिलिटी का, प्रायिकता का क्वेश्चन बन गया। अब प्रायिकता आपको निकालनी नहीं आती क्योंकि टोटल ही दे रखा है, पिचासी अस्सी पिचानवे ऐसे बता रहे हो, तो फिर आप कैसे प्रिपेयर कर पाओगे? मानते हो ना इस बात को? तो इसलिए मैंने आरटीआई लगा दी है। आरटीआई जो लगाई है उसका एक जो प्रिंट है वो मैंने आप सभी के साथ ग्रुप में शेयर भी किया था, व्हाट्सएप ग्रुप में, आपको पता भी होगा, ठीक है। आरटीआई का जैसे ही रिप्लाई आ जाएगा, आज सैटरडे हो गया, कल संडे, दो दिन की वैसे छुट्टियां, ऑफिस बंद रहेंगे, मंडे ट्यूसडे या वेडनेसडे तक आपका जो भी रिप्लाई आएगा आरटीआई का रिप्लाई, उसमें जो भी इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है, जो भी इंफॉर्मेशन होगी, करेक्ट होगी इनकरेक्ट होगी, जैसा भी रिप्लाई आएगा मैं आप सभी के साथ शेयर कर दूंगा, मुझे कोई परेशानी नहीं होगी इस चीज़ में, ठीक है। लेकिन ये अंदाज़ा लगाने से कि अस्सी हज़ार, पचासी हज़ार, नब्बे हज़ार, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। जब तक आपके पास ऑथेंटिसिटी नहीं है तो मेरे हिसाब से अंदाज़ा लगाने से कुछ नहीं होता, ठीक। लेकिन मैं एक चीज़ बता देता हूँ आपको, थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ अभी अगर मैं बात करूँ तो। High court of Punjab and Haryana की चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर driver की या कंडक्टर की कोई भी भर्ती अभी तक आई हुई है। हालांकि कंडक्टर की तो ये सीटीयू के अंदर ही आई है। अभी मैं आपको driver की बता देता हूँ, high court of Punjab and Haryana की और इसके अलावा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ चंडीगढ़ की, इनकी जब भर्तियाँ होती हैं और इनमें जो फॉर्म भरे जाते हैं वो पचास हज़ार क्रॉस नहीं करते हैं, ठीक है। मैं आपको अंदाज़ा दे रहा हूँ क्योंकि मैं इस भर्ती की नहीं बता रहा हूँ भाई, इसमें कितने भी भरे जा सकते हैं, पाँच लाख दस लाख, मुझे नहीं पता फिलहाल। लेकिन जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ उस पर थोड़ा सा गौर करना कि चंडीगढ़ के अंदर जैसे एक तो high court of Punjab and Haryana, यानी हरियाणा और पंजाब का जो कोर्ट है उसके अंदर भर्ती निकलती है, एक आपके डिविजनल कोर्ट के ऊपर निकलती है, एक ऑल ओवर आपका कोर्ट है उसके अंदर जो जज है उनके driver की पोस्ट निकलती है, जैसे अभी निकली थी दो हज़ार इक्कीस में पेपर हुआ था, मतलब सॉरी दो हज़ार इक्कीस में कह रहा हूँ, अभी दो हज़ार तेईस में पेपर हुआ था जनवरी में, ठीक है। और इसके अलावा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ चंडीगढ़ के अंदर driver की जो भर्ती है वो निकली थी दो हज़ार इक्कीस में, उसमें भी फॉर्म भरे गए थे। तो ये फॉर्म driver के पचास हज़ार पार नहीं करते हैं, पचास हज़ार से ज़्यादा फॉर्म नहीं भरे जाते हैं। हालांकि अभी मैं बात करूं जनवरी में जो पेपर हुआ था उसमें मैक्सिमम आठ हज़ार फॉर्म भरे गए थे driver के, जो high court of Punjab and Haryana की भर्ती थी। हालांकि पोस्ट उसमें कम थी, वैकेंसीज उसमें कम थी, ठीक है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं ऑल ओवर कि पचास हज़ार मैक्सिमम फॉर्म भरे जाते हैं इनके अंदर। लेकिन भाई सीटीयू या चंडीगढ़ जो ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग की बसों में driver या कंडक्टर जो लगना चाहें तो हो सकता है कि इसके अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम फॉर्म भरे गए हों, उसके बारे में मेरे को नहीं पता है। जब आएगी मेरे पास कोई भी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन जो आरटीआई मैंने लगाई है उसके बेस पे, तो वो मैं आपको जैसे ही उसका रिप्लाई आएगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है भाई। इतनी बात आ गई समझ में आपको? चलो कृष्णा भाई पता नहीं, अब देखो मैं आपको बता रहा हूँ ना, मेरे को अभी नहीं पता है, और मैं बिना फालतू के जो जजमेंट है वो पास करता भी नहीं हूँ। और मैं तो आपको देखो यही बोलना चाहूँगा कि आप अपनी तैयारी करो अच्छे से, ठीक है। फालतू की बात तो मैं कुछ नहीं रखा, फॉर्म कितने भी भरे गए हों, अगर आपकी तैयारी नहीं है जी फिर पाँच फॉर्म भरे गए हों, आप उसमें भी कुछ नहीं कर सकते। और अगर तैयारी अच्छी है, आप हाँ ये स्कोर लगा के चल रहे हो भाई 85 टू 100 मार्क्स के बीच में मेरा स्कोर आ जाएगा, मैं उस लेवल की तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है, तो फिर आपको कोई रोक नहीं सकता। और ये भी थोड़ा सा बहम निकाल देना दिमाग का, ठीक है। कई बच्चों के दिमाग में ये रहता है कि 2016 की भर्ती में तो ये कट ऑफ गई थी, अब की बार भी ज़्यादा नहीं जाएगी। भाई कट ऑफ इसकी बहुत अच्छे लेवल की जाएगी, टेंशन मत लो, ठीक है। कट ऑफ इसकी बहुत बढ़िया जाएगी, ये मैं दिखा दूंगा आपको, जब रिजल्ट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। कभी ये सोचो कि 40-45 पे कट ऑफ चली जाएगी, मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि अब की बार ऑल ओवर सिलेबस आपका driver का है, ठीक है। और driver का या फिर कंडक्टर का ये देखोगे आप सिलेबस तो पता है ना कंपटीशन लेवल 2016 से लेकर के और 2023 तक का 7 साल का डिफरेंस है भाई। आप तो ये भी देख लेना, फिर दिल्ली पुलिस का 2012 का पेपर, 2012 वाली भर्ती थी, उसका क्या पेपर का लेवल था, और जो फिर 10-11 साल बाद जो अभी 2023 में पेपर हुआ है उसका क्या लेवल था। बच्चों का पढ़ने का लेवल भी उस टाइम पे ऑनलाइन माध्यम नहीं थे, लोग ऑफलाइन बुक्स से पढ़ते थे। अब वो तैयारी करी नहीं करी उस हिसाब से तैयारी करते थे। आज के दिन मीडियम्स है उनके पास, उनके पास सोर्सेज हैं, स्रोत हैं, तो वो अच्छे से तैयारी कर पाते हैं, ठीक है। अगर ऑफलाइन ही तैयारी करवानी होती तो मान लो मैं मेरी बुक लॉन्च करता यहाँ पे, तो आपके पास क्या पता, अब ऑल ओवर इंडिया बच्चे मेरे पास पढ़ रहे हैं, सोचो आप, क्या अगर ऑनलाइन का माध्यम नहीं होता तो क्या पढ़ पाते? किसी के पास नहीं पढ़ पाते, ऑब्वियस सी बात है। और 2016 के आसपास इतनी क्रांति नहीं थी, 2016 के बाद बहुत सारी क्रांतियाँ, जियो जब से आया आपको पता है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स कितने ओपन हो चुके हैं और डिजिटलाइजेशन कितना हो गया है आपको पता है, ठीक है ना। तो उस टाइम पे माध्यम कम थे लोगों के पास, तैयारी करने का समय भी इतना नहीं होता था, क्योंकि वो बस सिर्फ ऑफलाइन में घुसे रहते थे, कोचिंग पे गए, जो पढ़ा दिया पढ़ लिया। लेकिन आज के दिन एक से बढ़िया, मतलब एक से बढ़ बढ़ करके टीचर हैं, एक से बढ़ करके एक टीचर्स हैं मार्केट में, आप जिससे पढ़ना चाहो उससे पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी आप सभी के लिए, और I hope सारी चीज़ें आपको समझ में भी आई होंगी। मैंने जो भी आपको स्ट्रेटेजी बताई है उस हिसाब से अगर आप फॉलो करते हो तो हंड्रेड परसेंट driver की तैयारी भी और कंडक्टर की भी आप अच्छे लेवल पे कर पाओगे, ठीक है। बाकी आपकी खुद की सोच समझ होती है, मैं किसी भी, भी कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाता हूँ कि भाई आप मेरी बात मानो। आपका जितना सोचने की क्षमताएं हैं, सोचने की जो क्षमताएं काम कर रही हैं उस हिसाब से आप सोच सकते हैं, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। लेकिन मेरा काम था बताने का, क्योंकि बच्चे मेरे पास रेगुलर मैसेज कर रहे थे, एक साथ मैं इतने बच्चों का रिप्लाई कर भी नहीं सकता, क्योंकि लगभग व्हाट्सएप ग्रुप में 800 से ज़्यादा बच्चे हो गए, ठीक है।
तो वो जब मैसेज करते हैं तो एक लार्ज अमाउंट ऑफ मैसेज एक साथ आते हैं, ठीक है। अब मैं या तो उनके रिप्लाई कर सकता हूँ, या फिर मेरा कंटेंट मटेरियल प्रिपेयर कर सकता हूँ, या फिर मैं आपसे फ़ोन पे बात कर सकता हूँ। इतना ही हो सकता है, अकेला आदमी एक साथ इतना ही कर पाएगा। नहीं तो मैं कोई बंदा ही बिठा सकता हूँ, लेकिन वो आपका बेस्ट रिप्लाई नहीं कर पाएगा व्हाट्सएप पे, क्योंकि उसको खुद को ही नॉलेज नहीं है। तो मैं ऐसा बंदा कहाँ से ट्रेंड करूँ? और मोस्ट ऑफ बच्चा यही बोलता है कि सर आपसे बात करनी है मुझे, तो बंदा फिर मैं बिठाने का फ़ायदा क्या है? समझ रहे हो ना चीज़ें? तो सारी चीज़ें समझ के चला करो। बाकी इतना ही था इस वीडियो में, और I hope आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। डाउट क्लियर नहीं भी हुए हों तो आप मेरे पास व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे तो शायद मेरे पास कोई आ नहीं रहा डाउट अभी, क्योंकि ऑलमोस्ट डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। इसके अलावा बाद में भी कोई इस वीडियो को देख रहा है तो आप मेरे पास कमेंट कर सकते हो इस वीडियो के नीचे, या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। मैं जितना हो सकेगा वो रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। चलो इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, जो चीज़ें मैंने आपको बताई वो भी समझ में आई होंगी। जो पहली बार इस चैनल पर आया है वो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपको ऐसी ऑथेंटिक और वेल डिज़ाइन जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। और वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर देना। जो आपके दोस्त हैं, यार दोस्त हैं, उनके पास अगर शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं, कोई आपके ऊपर फोर्स नहीं है, ठीक है। मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो तैयारी करना चाहता है, driver Full कोर्स लेना चाहता है, तो ऑब्वियसली बात है हंड्रेड मार्क्स की प्रिपरेशन कर सकता है। बहुत सारे अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस मेरे पास हैं जो मैंने मोबाइल एप्लीकेशन पे डाले हुए हैं as a online mock test. और जो कंडक्टर पार्ट टू की तैयारी करना चाहते हैं वो भी मोबाइल एप्लीकेशन में जाकर के तैयारी कर सकता है, ठीक है दोस्तों। चलो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में इन द सेंस कि मंडे को हम मिलते हैं सही नौ बजे हमारे एक और प्रैक्टिस सेट के साथ में, जिसमें मैं बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चंस आप सभी के लिए लेकर के आऊँगा, जिसमें हम अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पढ़ेंगे। और मेरा थोड़ा सा ये भी दिमाग काम कर रहा था कि मैं कंडक्टर और driver की अलग अलग क्लासेस अभी स्टार्ट करूं, जिसमें कंडक्टर की जो तैयारी करने वाले बच्चे हैं उनको ये पता रहे कि हाँ ये सारा का सारे मटेरियल हमारे लिए है, और जो driver की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये लगे कि हाँ हमारे लिए ही मटेरियल driver के लिए, क्योंकि काफ़ी बच्चे कन्फ्यूज हो रहे थे, इसलिए मैं थोड़ा सा पोज ले रहा था। और उसके बाद हम कंटिन्यू से करते हैं मंडे से, ठीक है। चलो सभी को गुड नाइट, शुभ रात्रि, सब खैर। अब सभी पढ़ते रहिए और तैयारी करते रहिए अपने घर वालों का, और सभी का नाम रोशन करते रहिए। Thank you so much.